Hello guys, welcome to Marudhara RS academy. कैसे हैं आप सब लोग? होपफुली आप सब अच्छे होंगे, प्रिपरेशन आपकी बहुत अच्छी चल रही होगी। आज का वीडियो जो है ये पैसिव, इसमें हम Passive Voice यानी कि activepassive voice करेंगे, जो कि आपके एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। english के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, और चार से पाँच क्वेश्चन इसमें से आते ही हैं मिनिमम। ठीक है, तो आपका जो High Court LDC का एग्जाम हो गया, आप cet का भी दे रहे हैं, कोई भी ऐसा एग्जाम जिसमें english आ रही है, ये टॉपिक आता ही आता है। कि टॉपिक बहुत टफ नहीं है, बहुत ईजी टॉपिक है, बट इंपॉर्टेंट भी उतना ही है। तो आज इस टॉपिक को हम कंप्लीट करेंगे। ठीक है, यहाँ पे देख के वीडियो से बाहर मत चले जाइए कि यार ये तो बुक से ही करवा रही है। बुक तो आपके पास सारी है ना, बट टॉपिक तो अभी तक नहीं हुआ होगा। कई लोगों को इस टॉपिक में प्रॉब्लम रहती है, जिनको आता है वेल एंड गुड है, जिसको नहीं आता है जीरो से हम स्टार्ट करेंगे तो आपको सब चीज़ें इसमें स्टेप बाय स्टेप क्लियर हो जाएंगी। लक्ष्य एक बहुत अच्छा गाइड है, क्योंकि मैंने इससे ही स्टडी किया था, मुझे बहुत सही रिजल्ट मिला है। एक तो इसमें मिस्टेक नहीं होती है, बहुत रियली शायद कोई मिस्टेक होंगी इसमें। ठीक है, और अगर गाइड की बात करें तो लक्ष्य को मैं प्रेफर करूँगी, रेकमेंड इसलिए कर रही हूँ कि मैंने इसको इससे स्टडी किया है, मटेरियल बहुत सही रहता है। एंड अगर प्रीवियस ईयर एग्जाम्स क्वेश्चंस की बात अगर हम करते हैं तो दिशा पब्लिकेशन जो है, हालांकि उसमें कुछ मिस्टेक्स होती हैं समटाइम्स, वो आपको दिमाग लगाना है, बट अगर देखा जाए तो अदर उनके कंपैरेटिवली दिशा बहुत सही सोर्स है जिसमें कि आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को एक साथ में स्टडी कर सकते हैं। ठीक है, अब रही बात मुद्दे की, तो आपका एग्ज़ाम जो है डेट आपको पता है, मार्च के स्टार्टिंग में आपका एग्ज़ाम हो जाएगा। पहले भी मैंने आपको कई बार वीडियोस के थ्रू बताया है कि या तो फरवरी लास्ट में और या फिर मार्च फर्स्ट मतलब स्टार्टिंग में आपका एग्ज़ाम होगा। तो अभी तक इन्फॉर्मेशन यही है कि मार्च के स्टार्टिंग में बारह या फिर उन्नीस को आपका एग्ज़ाम होगा। संडे है I think उन दोनों दिनों। ठीक है, तो आपका मतलब कि फर्स्ट हाफ जो है मार्च का आपका एग्ज़ाम हो जाएगा। तो बिल्कुल कमर कस के तैयार हो जाइए फेज़ वन के लिए। फेज़ टू के लिए भी तैयारी आपकी चली रही होगी, उसके लिए वीडियो मैं आपको सेपरेटली दूंगी। तो पहले हम Passive Voice स्टार्ट करते हैं। ठीक है, जिसको नहीं आता है वो भी ध्यान से करेंगे, सब चीज़ें हो जाएंगी, बहुत सिंपल है। ये जो चार्ट है इसको देख के अभी आपको सिर्फ इस, इन दोनों को इग्नोर करना है, हमें फोकस सिर्फ इन पे करना है। आपको पता है हर टेंस के चार पार्ट्स होते हैं। ठीक है, simple present, present continuous, present perfect and present perfect continuous. Present perfect continuous इसमें क्यों नहीं है? देखिए फोर्थ नंबर का स्किप किया हुआ है, क्यों नहीं है उसके पीछे रीज़न है, पर जब हम उस पर पहुंचेंगे तब उसे डिस्कस करेंगे। ठीक है, अभी हम जो देखना है वो देखते हैं। चलिए, सिंपल प्रेजेंट में बात की जाए तो आप कैसे पहचानेंगे क्वेश्चन सिंपल प्रेजेंट में है? वो पहचानने का एक तरीका है, जो आपको एक्टिव वॉइस मिलेगा ना, यानी आपको क्वेश्चन जो मिलेगा उसके अंदर आपकी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होगी। ठीक है, कोई हेल्पिंग वर्ब नहीं होती है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आपको मिलेगी, या फिर उसमें एस और एस लगा हुआ होगा या फिर नहीं लगा होगा। ठीक है, एस और एस लगा होगा, कब लगा होगा? जब आपके पास सब्जेक्ट जो होता है आपका, जो कि यहाँ पर आई है, आपका सब्जेक्ट जो है वो अगर सिंगुलर है तो, तो एस और एस लगा होगा वर्ब, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ, अदरवाइज नहीं लगा होगा। यहाँ पर देखिए आप, आई आपका प्लूरल सब्जेक्ट है, इसलिए राइट के साथ में एस और ई एस नहीं लगा। बट आप ये पहचान जाएंगे कि हाँ भैया सिंपल है। अब आप देखिए सिंपल प्रेजेंट आप पहचान गए। फर्स्ट स्टेप ये होता है कि आपको पहचानना है टेंस कौन सा है, ठीक है, तभी तो हम उसमें कुछ करेंगे। अब यहाँ पे आप समझ गए कि भाई ये टेंस जो है अपना प्रेजेंट सिंपल है। आपको क्या करना है, आप एक चीज़ ध्यान रख लीजिए, रूल है Passive Voice के अंदर कि जब भी आप एक्टिव वॉइस को Passive Voice में चेंज करेंगे तो आपको लगाना होता है एक तो बाय, हर क्वेश्चन में हर उसमें लगेगा ये प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म, ठीक है। तो आपको ये ध्यान रखना है कि सबसे पहले तो ये वर्ब की थर्ड फॉर्म जो चीज़ कभी नहीं बदलेगी एंड बाय, ठीक है, और प्लस ऑब्जेक्ट प्लस सब्जेक्ट, ठीक है, ऑब्जेक्ट नहीं प्लस सब्जेक्ट। वर्ब की थर्ड फॉर्म नहीं बदलेगी, बाय लगेगा प्लस सब्जेक्ट लगेगा लास्ट में। ये चीज़ें तो आपकी बदलेंगी नहीं कभी, ठीक है। स्टार्टिंग आपकी हमेशा इससे होगी, आपका जो ऑब्जेक्ट होता है उससे होती है। आप यहाँ कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना है आपको, ठीक है। आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है कि जो अपने एक्टिव वॉइस के अंदर आपका जो सब्जेक्ट है जो अभी तक स्टार्टिंग में आया था वो पीछे चला जाएगा और जो पीछे था वो स्टार्टिंग में आ जाएगा, इतना ध्यान रखना है, ठीक है। ये चीज़ तो आपको प्रैक्टिस के साथ हो जाएगी, बस ध्यान इतना रखना है कि कहाँ पे क्या चीज़ लगानी है। मैंने आपको बता दिया वर्ब की थर्ड फॉर्म बाय और जो आपका लास्ट का रहेगा वो ठीक है। बट यहाँ पे आप पहचान गए कि ये सिंपल प्रेजेंट है तो आपको लगाना क्या है और आप लगाएंगे इज एम आर, ठीक है। भाई कुछ आपको मिला है तो आप उसमें कुछ ऐड ऑन तो करोगे, कुछ तो आपको जोड़ना पड़ेगा, तो आप यहाँ पे जोड़ देंगे इज एम आर, ठीक है। तो देखिए आपका फॉर्मूला क्या बना, सब्जेक्ट जो कि हमने ये उठाया यहाँ से, अ लेटर, ठीक है। फिर आपको लगाना है इज एम आर में से कुछ, ठीक है, प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म हर किसी में आएगी, बाय हर किसी में आएगा, ऑब्जेक्ट हर किसी में आएगा, ठीक है जी। ये आपका रूल बन गया। देखते हैं इसको, देखिए आई राइट अ लेटर, ठीक है, तो अ लेटर जो है वो आपका क्या है, ऑब्जेक्ट, जो कि यहाँ पे क्या हो गया, सब्जेक्ट, वही चीज़ हो गई ना, पीछे का आगे आ गया, ठीक है। अब आपको जो भी कुछ करना है अ लेटर के अकॉर्डिंग करना है, ठीक है। देखिए आपको जो भी कुछ करना है अ लेटर के अकॉर्डिंग करना है, अ लेटर, फिर लेटर क्या है सिंगुलर, तो हमने लगा दिया इज, ठीक है। फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म लगानी थी तो राइट जो है आपका, आपने थर्ड फॉर्म लगा दी रिटर्न, फिर आपको बाय लगाना था लगा दिया, और आई जो है आई किस में चेंज हो जाएगा, मी में। ये चीज़ें रटने वाली नहीं है, जनरली आपको कोई इस पर टेबल दे देगा इसको ऐसे लर्न कर लो, इसको वो रटना नहीं है, आप खुद समझ जाएंगे कि भाई बाय के बाद आई नहीं आएगा, बाय के बाद क्या आएगा, मी आएगा, ठीक है।
तो हिंदी में अगर देखा जाए तो इसका मतलब ये हुआ कि मैं एक लेटर लिखता हूँ और यहाँ पे इसका मतलब हो गया कि एक लेटर मेरे द्वारा लिखा जाता है, लिखा गया है। ठीक है जी, ये आपका हो गया सिंपल प्रेजेंट वाला। अब आपको बेसिक चीज़ समझ आ गई, अब अपन सिर्फ हेल्पिंग वर्ब्स पे फोकस करेंगे। प्रेजेंट कंटिन्यूअस के अंदर आपको क्वेश्चन में क्या मिल जाएगा, सब्जेक्ट मिलेगा, उसके बाद में आपको इज एम आर में से कुछ मिलेगा, फिर आपको ऑब्जेक्ट मिलेगा। ठीक है, सॉरी इज एम आर मिलेगा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ में आई एन जी वाली वर्ब मिलेगी, मिली हुई है, और फिर आपको ऑब्जेक्ट मिलेगा। ठीक है, तो आप करेंगे क्या, मैंने क्या कहा, जो क्वेश्चन में मिला है कुछ ऐड करोगे, इज एम आर पहले से मिल रहा है आपको तो आप क्या लगा दोगे, बीइंग लगा दोगे। ठीक है, देखते हैं क्वेश्चन, पहले फॉर्मेट देखते हैं, फॉर्मूला देखते हैं। सब्जेक्ट हो गया, इज एम आर लग गया, पहले से था, बस अपन ने ऐड कर दिया बीइंग। वो आपकी थर्ड फॉर्म आनी थी, बाय आना ही था, ऑब्जेक्ट आना ही था। ठीक है जी, He is writing a letter, ये क्वेश्चन में मिला। क्वेश्चन में आप इज और राइटिंग को देखकर समझ गए कि ये सिंपल प्रेजेंट है। सबसे पहला आपका स्टेप होता है टेंस को पहचानना। इज और राइटिंग से आप समझ गए ये simple present है, सॉरी प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस है। ठीक है, कंटिन्यूअस टेंस किसी का भी होता है, उसके अंदर आईएनजी लगता है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ में, और प्रेजेंट का अगर है तो उसमें इज, एम या फिर आर में से आपको कुछ हेल्पिंग वर्ब मिल जाएगी। ओके, तो अपने को ये मिल गया। अब देखिए अ लेटर था, आ गया यहाँ पर आपका ऑब्जेक्ट जो था वो सब्जेक्ट बन गया, इज आपका आना ही था, ठीक है, लिख दिया। अब आप देखिए अ लेटर सिंगुलर था इसलिए इज लग गया। ठीक है, कुछ ऐड करना था, बीइंग ऐड कर दिया। रिटर्न थर्ड फॉर्म लगानी थी, बाय लगाना ही था आपको। यहाँ पर ही था तो ही का हिम हो गया, बाय ही नहीं होगा, बाय हिम उसके द्वारा लिख दिया गया है। ठीक है, ये चीज़ सेकंड हो गया। फिर अपना है third, present perfect tense. Present perfect tense के अंदर आपको कैसे पता चलेगा कि आपका प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है, आपको मिलेगा हैज या फिर हैव. ठीक है, हैज या फिर हैव मिलेगा और उसके साथ में मिलेगी वर्ब की थर्ड फॉर्म। ओके जी, देखिए पहचान गए ना, हैज मिल गया, वर्ब की थर्ड फॉर्म मिल गई। अब मैंने आपको बताया है फर्स्ट स्टेप तो हो गया टेंस को पहचानने का। अब देखना है कि ऐड क्या करना है। आपको हैज और हैव मिल गया ना, क्वेश्चन में पहले से है, तो आप क्या लगा देंगे इसके अंदर, बीन लगा देंगे। आपको लगाना है बीन। ठीक है, ये फॉर्मूला देख गए। अब फॉर्मूलाज आप खुद बना सकते हैं, I know. ठीक है, अगर बना पा रहे हैं तो अपनी पीठ थपथपा लीजिए, एक बार ही अपने आप को शाबाशी दे दीजिए। खुद को एनकरेज करना बहुत ज़रूरी है, कोई दूसरा बंदा आपको एनकरेज करे ज़रूरी नहीं है। खुद के अंदर एंथुजियाज्म होना चाहिए, मतलब जॉयनेस होनी चाहिए आपके अंदर अगर आप स्टडी कर रहे हैं तो, क्योंकि स्टडी अगर जॉयनेस है तो बहुत अच्छे से हो पाएगी, और बर्डन समझ के कर रहे हैं तो वो अच्छे से हो नहीं पाती है और रिजल्ट भी अच्छा नहीं मिल पाता है। ठीक है, इंजॉय कीजिए।
हैज़ हैव हो गया प्लस बीन, वही काम करना है अपने को, फॉर्मूला भी बन गया, हमने बीन लगा दिया। अब देखिए हमने द लेटर था ले लिया, द लेटर आपका सिंगुलर है इसलिए हैज़ लगा है, ठीक है। हैज़ के साथ में क्या लगाना था भाई, हैज़ और साथ में मिला है बीन लगाना है, बीन लगा दिया, ठीक है। वो आपकी थर्ड फॉर्म मिल गई, बाय लग गया। अब देखिए शी था, शी को किसमें चेंज करेंगे, हर में चेंज करेंगे, हो गया फिनिश, ठीक है। बाकी के सेकंड थर्ड या फिर फोर्थ जिसमें भी एग्जाम्पल्स हैं वो आपको खुद को करना है। आगे चलते हैं, मैंने आपको बोला था हर टेंस के चार पार्ट होते हैं और फोर्थ वाला जो है प्रेजेंट के अंदर वो होता है present present perfect continuous tense, ठीक है। पर इसके अंदर उसका फॉर्मूला नहीं है, क्यों नहीं है तो लॉजिक समझ लो, बिल्कुल सिंपल है। आप ये देखो हमने हर टेंस के अंदर जो मिला उसमें कुछ ऐड कर दिया। इज एम आर था, सॉरी कुछ भी नहीं था तो इज एम आर लगा दिया, जब इज एम आर था तो हमने बीइंग लगा दिया, जब हैज़ हैव था हमने बीन लगा दिया। पर जो आपका जो प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस होगा ना उसके अंदर आपको क्वेश्चन के अंदर क्या क्या मिलेगा, I am telling you. आपको मिलेगा हैज़ हैव प्लस बीन मिल जाएगा, प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म मिल जाएगी, प्लस I N G मिल जाएगा। तो आप ऐड करोगे क्या, कुछ भी तो छोड़ा नहीं है उन्होंने। तो जब हमारे पास कुछ उसमें ऐड ऑन करने के लिए है ही नहीं तो हमने उसका ट्रांसफॉर्मेशन किया ही नहीं, हमने उसको एक्टिव को पैसिव में बदला ही नहीं, इसलिए कोई रूल नहीं होता उसके लिए, तो आपको कोई क्वेश्चन मिलेगा भी नहीं इसका, ठीक है। अब हम चलते हैं पास्ट टेंस पर। मैं थोड़ा अपना एक्सेंट चेंज कर रही हूँ ताकि आप लोगों को थोड़ा सा इंटरेस्ट आए, कुछ बोरिंग ना हो हमारा लेक्चर, ठीक है, क्योंकि लाइफ के अंदर ऑलरेडी बहुत सारी चीज़ें बोरिंग होती हैं, तो एटलीस्ट कुछ तो मिले हमें। अच्छा, simple past, past continuous, past perfect, तीनों को हम स्टडी करेंगे। सिंपल पास्ट टेंस अपने आप में अकेला ऐसा टेंस है पूरे टेंस के अंदर जिसके अंदर कोई हेल्पिंग वर्ब नहीं होती, वो तो प्रेजेंट सिंपल में भी नहीं होती, पर इस ये इकलौता है जिसके अंदर वर्ब की सेकंड फॉर्म आएगी। इसमें आपको कोई हेल्पिंग वर्ब नहीं मिलेगी सिंपल वाले सेंटेंस में। नेगेटिव और इंटरोगेटिव की बात अलग है, वहाँ पे आपको डिड मिल जाएगा एज अ हेल्पिंग वर्ब, ठीक है। तो आपको इसके अंदर वर्ब की सेकंड फॉर्म मिलेगी। तो फर्स्ट स्टेप जो होता है टेंस को पहचानने का, वो आप ऐसे पहचानेंगे, no helping verb, okay, and verb की सेकंड फॉर्म मिलेगी इसमें। तो देखिए वर्ब की सेकंड फॉर्म मिल जाएगी आपको, ठीक है। फर्स्ट स्टेप तो हो गया। अब भाई मैंने आपको बताया कि जब भी कुछ क्वेश्चन में मिलेगा उसमें कुछ ऐड करोगे, तो जब आपको वर्ब की सेकंड फॉर्म मिल रही है ना, तो आप क्या करेंगे, उसके अंदर वॉज वर्ड लगा देंगे, ठीक है। बाकी आपकी वर्ब की third form plus by plus object as it is चलेगा। क्वेश्चन पर आते हैं, पहले रूल देख लें। Subject plus was verb plus verb की third form plus by plus object. I saw Raju, saw verb की सेकंड फॉर्म है, सी की सेकंड फॉर्म है, सी सॉ सीन होता है, ठीक है। सी यानी देखना, सॉ सेकंड फॉर्म और सीन।
S double E N seen, ये थर्ड फॉर्म होती है। सेकंड फॉर्म मिल गया, आप समझ गए, सिंपल पास्ट टेंस है। अब करेंगे क्या, राजू आपका आ गया एज अ सब्जेक्ट, सिंगुलर है इसलिए वॉज लग गया, थर्ड फॉर्म सीन आ जाएगी, ठीक है, सी की थर्ड फॉर्म सीन होती है, सीन आ जाएगी, बाय लग जाएगा। अब बाय के बाद आपका जो सब्जेक्ट था वो ऑब्जेक्ट बन जाएगा इसके अंदर, तो आई था, आई क्या बनेगा, मी बनेगा, हो गया। बिल्कुल ऐसे ही पास्ट कंटिन्यूस टेंस जो है उसके अंदर आपको वॉज वर ऑलरेडी क्वेश्चन में मिलेगा। कैसे पहचानेंगे, वॉज वर मिलेगा, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ में आपको I N G मिलेगा। अब मैंने आपको बताया था जो मिला है उसमें कुछ ऐड करेंगे, तो क्या ऐड करेंगे, बीइंग ऐड कर देंगे, वॉज वर के साथ में बीइंग ऐड कर देंगे, ठीक है। फॉर्मूला बन गया आपका, subject plus was were already था, बीइंग हमने लगा दिया, वर्ब की third form plus by plus object आपको मिलना ही था, ठीक है जी। ये फॉर्मूला बन गया। क्वेश्चन पे आ जाते हैं। The boys were playing cricket, ठीक है, तो यहाँ पे क्रिकेट आपका बन गया सब्जेक्ट, क्रिकेट सिंगुलर है इसलिए वॉज लग गया, फिर बीइंग लग गया, ठीक है, फिर आपका थर्ड फॉर्म आ जाएगी प्ले, प्लेइंग की प्लेड हो गया, बाय लग गया। अब आपका the boys जो है वो आपका क्या है, सब्जेक्ट, जो कि यहाँ पे बनेगा ऑब्जेक्ट, ठीक है, तो यहाँ पे the boys आ गया। कुछ भी डाउटफुल नहीं है, जितने एग्जाम्पल्स करते जाएंगे परफेक्शन आता जाएगा, ठीक है। ये जो बचे हुए एग्जाम्पल्स हैं वो आपका होमवर्क है। Next question, past perfect tense पर हम आ गए हैं। One second let me check, thirteen minutes हो गए हैं। एक वीडियो में तो ये कंप्लीट करूंगी तो ये एक घंटा समथिंग ले जाएगा, हम इसे दो पार्ट्स में कर लेंगे और पूरा आपका Passive Voice कंप्लीट हो जाएगा। हाँ जी, अब आपका पास्ट परफेक्ट वही हो गया। पास्ट परफेक्ट कैसे पहचानेंगे, इसके अंदर आपको हैड मिलेगा और वर्ब की थर्ड फॉर्म मिलेगी, ठीक है। अब आपको हैड मिलेगा, वर्ब की थर्ड फॉर्म मिलेगी, इससे पहचान तो लेंगे, पर फॉर्मूला कैसे बनेगा पैसिव का, अगर हैड ऑलरेडी मिल रहा है तो हम क्या लगा देंगे, बीन लगा देंगे हम, ठीक है। तो हैड प्लस बीन फॉर्मूला बन जाएगा, सब subject plus had been plus verb की third form plus by plus object. Question में हमने पहचान लिया, हैड मिल गया, वर्ब की थर्ड फॉर्म मिल गई, that means ये आपका पास्ट परफेक्ट टेंस है, ओके। तो देखिए जो आपका ऑब्जेक्ट था वो the news, वो सब्जेक्ट बन गया है। The news आपका क्या है, न्यूज़ जो होती है वो आपकी सिंगुलर होती है, ठीक है। न्यूज़ जो होगी आपकी सिंगुलर होगी, बट आपके पास्ट परफेक्ट टेंस जो उसमें कंफ्यूजन कम रखा गया है क्योंकि इसके अंदर हैड ही यूज़ होगा, चाहे वो सिंगुलर हो या फिर वो प्लूरल हो, तो कोई वो हेडेक ही नहीं है आपको। तो न्यूज़ के साथ में हैड लगा दिया, हैड के साथ में बीन लगा दिया, बीन के बाद में हमने वर्ब की थर्ड फॉर्म हर्ड कर दी बाय, और फिर आपका यहाँ पे क्या था, आपका सब्जेक्ट I था, यहाँ पे आपका मी हो गया, ठीक है जी। ये हो गया आपका पास्ट परफेक्ट टेंस। अब आपका हो गया सिंपल फ्यूचर और फ्यूचर परफेक्ट। सिंपल फ्यूचर में आपको क्वेश्चन के अंदर will shall plus verb की फर्स्ट फॉर्म मिल जाएगी, तो आप क्या ऐड कर देंगे, बी ऐड कर देंगे, ठीक है।
विल मिल गया हमें तो हम समझ गए, सिंपल सिंपल फ्यूचर है। फॉर्मूला क्या बनेगा आपका, सब्जेक्ट प्लस विल शैल तो मिला हुआ है, हमने बी लगा दिया, फिर वही वर्ब की third form plus by plus object. ठीक है, यहाँ पर आपका मी था तो यहाँ हो गया वो आई। ठीक है, आई बन गया, मी है तो आई बन जाएगा, आई है तो मी बन जाएगा, ये ध्यान रखना पड़ेगा अपने को। आई बन गया, आई के साथ लगेगा शैल, फिर लगा दिया बी, फिर लग गई वर्ब की थर्ड फॉर्म हैव, फिर बाय, और फिर यहाँ पे शी था और शी का हो गया हर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, यहाँ पर सिंपल फ्यूचर के बाद में फ्यूचर कंटिन्यूस नहीं रखा, क्यों? रीज़न बिहाइंड इज कि भाई आपको अगर हम simple continuous sorry future continuous की बात हम करते हैं तो उसके अंदर आपको क्वेश्चन में मिलेगा will shall plus be. Will shall plus be अगर मिल रहा है तो आप ऐड क्या करोगे, आप और कुछ ऐड नहीं कर सकते क्योंकि वो सब चीज़ें यहाँ ऑलरेडी यूज़ हो चुकी हैं, इसलिए वो टेंस हटा दिया गया है, उसके लिए कोई रूल नहीं है। अब बचता है फ्यूचर परफेक्ट। फ्यूचर परफेक्ट के अंदर आपको विल शैल के साथ में हैव मिलेगा, अगर विल शैल आपके साथ विल शैल के साथ में हैव मिल रहा है तो आप ऐड कर देंगे बीन। ठीक है, subject plus will shall plus have been plus verb की थर्ड फॉर्म प्लस एज यूजुअल चलेगा। तो देखिए shall plus have plus verb की थर्ड फॉर्म मिल गई, आप समझ गए कि ये फ्यूचर परफेक्ट है। हमने इसमें क्या किया, अब देखिए I shall have finished it before evening, तो यहाँ पे आपको ये पहचान लेना है कि आपका ऑब्जेक्ट क्या है। इट आपका ऑब्जेक्ट था जो कि आपका सब्जेक्ट बन जाएगा, इट आ गया, सिंगुलर है इट इसलिए विल लग गया, हैव आना ही था, बीन आना ही था, वर्ब की थर्ड फॉर्म आनी ही थी, वो आ गई। फिर बाय हो गया, फिर मी हो गया, मी क्यों, क्योंकि यहाँ पर आई है। ठीक है, मी हो गया। अब जो बचा हुआ था आपका बिफोर इवनिंग वो लास्ट में आ गया एज इट इज ये फ्रेज। ये हो गया आपका सिंपल वाला जो था, क्योंकि आपका फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूस में भी कोई रूल नहीं है बिकॉज उसमें ऑलरेडी आपको विल शैल हैव बीन मिलेगा, फिर आप लगाएंगे क्या उसके अंदर, इसीलिए। ठीक है, ये आपका बेसिक वाला जो फॉर्मेट था वो हो गया है। अब हम देख रहे हैं इसके ये बचे हुए क्वेश्चंस आपको करने हैं, और जो भी आपके पास में स्टडी मटेरियल है, कोई गाइड है, तो उसमें से आप ये सिंपल वाले क्वेश्चंस पहले करेंगे, कुछ नई चीज़ें आपको उसमें सीखने को मिलेंगी डेफिनेटली। ठीक है, और अच्छा होगा अगर प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को उठाते हैं तो। अब हम करेंगे इसके अंदर क्वेश्चन वाले, जो क्वेश्चन आपके क्वेश्चन फॉर्म में जो आएंगे, मतलब कि इंटेरोगेटिव जो आएंगे, डब्ल्यू एच वर्ड से स्टार्ट होंगे। ठीक है, डब्ल्यू एच वर्ड में भी आपकी दो कैटेगरीज कर दी गई है इसके अंदर में। जस्ट कुछ सेकंड्स का मैं ब्रेक ले रही हूँ। <clears throat> देखिए डब्ल्यू एच ओ वाले बनेंगे और हुम वाला, डब्ल्यू एच ओ और हुम, मतलब कि हु और हुम वाला जो बनेगा तो आपका हु वाला जो है उसमें डब्ल्यू एच वर्ड जो होगा वो आपका Passive Voice में हमें उसका बाय होम करना पड़ेगा। कैसे बनेगा वो देखते हैं, चलिए।
Who teaches you at home, ठीक है, यहाँ पे आपको डब्ल्यू एच ओ हु मिला तो आपको बाय होम लगा देना है स्टार्टिंग में, वो चीज़ ठीक है। फिर आपका फॉर्मूला इसमें क्या बन रहा है, आप एक चीज़ ध्यान रखिएगा, हम ऐसे ही बोलते हैं what, what is your name, what के बाद में हम हेल्पिंग वर्ब लगा देते हैं, व्हाट इज़ योर नेम, इसको इतना ध्यान रखिए। तो आप ये ध्यान रखेंगे कि जब भी आपका डब्ल्यू एच ओ वर्ड वाला क्वेश्चन फॉर्मेशन का आएगा तो आप Passive Voice में करने के लिए उसको बाय होम करेंगे और फिर आप हेल्पिंग वर्ब लगा देंगे, ठीक है। आपने बाय होम किया, आपने देखा कि टीचर्स लगा हुआ है, टीचर्स किस में आता है आपका वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और एस और ई एस आपका सिंपल प्रेजेंट में आता है। तो आप समझ गए कि भाई मुझे इज एम आर तो लगाना है, रूल्स वही है, बस थोड़ा सा कुछ फॉर्म, फॉर्मेशन इनका चेंज हुआ है। आप समझ गए कि भाई बाय होम, ठीक है। अब यहाँ पे इज एम आर लगेगा, बट कैसे समझ में आएगा कि आर लगेगा, क्यों? वो इसलिए क्योंकि यहाँ पे यू जो है आपका वो क्या है, वो यहाँ पे आपका सब्जेक्ट का काम कर रहा है, आपका यू जो है वो सब्जेक्ट है, तो यू आपका प्लूरल है, इसलिए आपकी यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब आर आई, ठीक है। तो बाय होम के बाद में हेल्पिंग वर्ब लगी, फिर आपका सब्जेक्ट आ गया, फिर उसके बाद में हमारी थर्ड फॉर्म आएगी, टीच था, थर्ड फॉर्म टॉट हो गई, बाकी बचा हुआ जो भी है एट होम, और क्वेश्चन मार्क ज़रूर लगेगा, ठीक है। तो कंक्लूजन ये है कि बाय होम के बाद में हमें हेल्पिंग वर्ब लगानी है, फिर हमें अपना सब्जेक्ट ढूंढ के लिख देना है, फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म और जो भी कुछ चल रहा है वो सब चलता रहेगा। अब बात आती है होम की। जो आपका होम है, क्वेश्चन देखते हैं, whom did you see there, तो होम वाला जो है उसमें आपको हु कर देना है, ठीक है। बाकी सब चीज़ें वही है, आपने हु कर दिया, फिर आपको देखना है भाई मेरा सब्जेक्ट क्या जा रहा है यहाँ पर, आपका सब्जेक्ट यहाँ पर whom did you see there, ठीक है। तो यहाँ पर आपका कुछ जो है, आ, आपका कुछ भी सब्जेक्ट यहाँ पर नहीं जा रहा था, ठीक है। तो आपने यहाँ पे क्या किया, हु, आपने फिर वॉज लगा दिया क्योंकि डिड था, ठीक है। डिड से आपको पता लग गया कि सिंपल पास्ट है, वॉज लगा दिया। उसके बाद में हेल्पिंग वर्ब के बाद में हमने क्या लगा दिया इसमें, इसके अंदर हमने लगा दिया है वर्ब की थर्ड फॉर्म, फिर लगा दिया हमने देयर, फिर बाय और फिर बाय के बाद में यू, ठीक है जी। ये इस तरह के आपके फॉर्म बनेगा। फिर एक और देखते हैं, होम हैज she beaten, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे आपको क्या करना है, इसको थोड़ा सा मुझे, हम्म, होम हैज she beaten, तो होम की जगह हु हो गया, हैज़ आ गया, आपको पता है हैज़ दे रखा है यानी कि ये प्रेजेंट परफेक्ट है, तो आपको बीन लगा देना है, हैज़ के साथ में हमने बीन लगा दिया, ठीक है। फिर हमने थर्ड फॉर्म कर दी beaten by her, who has been beaten by her. तो यहाँ पे इस चीज़ पे थोड़ा सा ध्यान देने की आपको ज़रूरत है, ठीक है। ये हो गया आपका। आगे चलते हैं, अब बाकी के क्वेश्चन वाले हैं जो बिल्कुल सिंपल है, इनमें कुछ भी परेशान नहीं होना है। कितने टाइप के आएंगे देखते हैं। एक तो आएगा वाई वाला जो वाई से स्टार्ट होगा, ठीक है। तो देखिए why should you suspect me, तो वाई एज इट इज़ हमने लिख दिया। शुड, ठीक है, शुड आपका एज इट इज़ आ गया कि शुड का और कुछ चेंजेस होंगे नहीं शुड के अंदर, बट शुड के साथ में लग जाएगा बिकॉज शुड के आपका मॉडल है, ठीक है। तो आपको कुछ ना कुछ तो ऐड करना होता है, हम बी ऐड करेंगे, बट यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, अपन क्या बोलते हैं, what are you doing, what, ठीक है, फिर उसके बाद आर हेल्पिंग वर्ब हो गई, फिर व्हाट आर यू, यू क्या होता है हमारा, इसके अंदर सब्जेक्ट माने आप, ठीक है। तो यहाँ पे भी आपका कुछ है सब्जेक्ट, यहाँ पे आपका, ये आपका सब्जेक्ट था, ये आपका ऑब्जेक्ट है, आपको पता है जो पीछे की चीज़ है वो आगे आ जाएगी। तो जो मी था, ये जो मी है आपका, वो आपका शुड के बाद मतलब हेल्पिंग वर्ब के बाद में आपका मी जो है वो आई की फॉर्म में आ गया। फिर हमने लगा दिया बी, फिर हमारा हो गया सस्पेक्ट जो था थर्ड फॉर्म आ गई, फिर बाय और फिर यहाँ पे यू था, यू एज इट इज़ रहेगा, वो किसी में चेंज नहीं होगा। एक बार फिर से देखते हैं, सबसे पहले क्वेश्चन वाले वर्ड को एज इट इज़ लिख दीजिए, ठीक है, फिर उसकी हेल्पिंग वर्ब जो है उसको एज इट इज़ लिख दीजिए। फिर आपको देखना है कि मेरा सब्जेक्ट क्या है, जो ऑब्जेक्ट होता है वो आपका सब्जेक्ट बन जाता है, आ गया। फिर आपको ऐड क्या करना था, यहाँ पे मॉडल था इसलिए मैंने बी ऐड कर दिया, बी लगा दिया। फिर आपको थर्ड फॉर्म लगा देनी है, फिर बाय, फिर आपका जो भी है वो, ठीक है। फिर आ गया वॉट वाला, इसमें भी वॉट एज इट इज़ आ जाएगा आपका, ठीक है। फिर आपको देखना है हेल्पिंग वर्ब, यहाँ पे लिखा था व्हाट डू यू वांट, ठीक है, डू यानी कि वही आपका ये सिंपल प्रेजेंट है, ठीक है, डू डज सिंपल प्रेजेंट में आता है। तो डू था तो आपको इज एम आर यूज़ करना है। अब इज एम आर में क्या यूज़ करें, तो आपको उसके लिए पता होना चाहिए कि भाई मेरा क्या है यहाँ पे सब्जेक्ट वगैरह। तो यहाँ पे व्हाट डू यू वांट, ठीक है, तो तुम क्या चाहते हो, what is wanted by you. तो यहाँ पे आपने लगा दिया सिंगुलर मानते हुए यहाँ पे इज लग गया है हमारे पास। आपको घबराना नहीं है क्योंकि आपको ऑप्शंस मिलेंगे, आपको चूज़ करना है उनमें से, ठीक है। तो यहाँ पे इज हो गया अपना, उसके बाद में आपको लगानी है, आपको अपना सब्जेक्ट नहीं मिला स्किप कीजिए, अपना वो ढूंढिए कि भाई क्या लगाना है मुझे, वर्ब की थर्ड फॉर्म वांट था वांटेड हो गया, बाय फिर यू हो गया, ठीक है। इसको अगर आप इस तरह से कर देंगे व्हाट इज़ यू वांटेड, तो आप देख लीजिए एक सेंस ही कुछ नहीं निकल रहा है इसके अंदर, ठीक है, क्योंकि आप सोचेंगे कि भाई कॉन्सेप्ट यही कहता है कि यू जो है ये तो हमारा सब्जेक्ट का काम कर रहा है, तो उससे आप थोड़ा सा आपको कॉमन सेंस लगाना पड़ेगा। और अब वैसे भी आपके पास हेल्पलाइन होती है, आपके ऑप्शंस, तो आधा काम तो फिफ्टी परसेंट ठीक कर ही देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ एक ऐसे एग्जाम्पल है जिनमें आपको थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा।
आगे देखते हैं what did they steal, ये भी आपका वैसे ही है, ठीक है। अब जैसे आपका यहाँ पर है ये what inspired you to learn swimming, what लिख दिया हमने एज इट इज़, आप समझ गए यहाँ पे इंस्पायर्ड uh, वर्ब की थर्ड, वर्ब की सेकंड फॉर्म है, मतलब कि पास्ट टेंस, तो आपको वॉज वर्ब में से कुछ लगाना है। आप समझ गए यहाँ पर यू आपका क्या था, यू जो है आपका वो आप यहाँ पे एज ए सब्जेक्ट ले रहे हैं, तो व्हाट वर यू, तो यू जो है आपका वो आपका प्लूरल होता है इसलिए वर्ड लग गया। What were you inspired, third form आ गई बाय, ठीक है, टू लर्न स्विमिंग, ये भी होगा इसका और इसका ये भी हो सकता है आपका by what were you inspired to learn swimming. तो इन ये जो हुआ है ना इसको ध्यान रखना है आपको, क्योंकि ऐसे डेफिनेटली आते हैं, ज़्यादातर क्वेश्चंस इस तरह के ही आते हैं, सिंपल सिंपल क्वेश्चंस तो देते नहीं हैं, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी पड़ेगी। जैसे नेक्स्ट देख लो, what did they steal, what आ गया आपका, ठीक है, डिड था आप समझ गए, वॉज वर्ड लगाना है, वॉज लगा दिया। अब स्टील की जगह स्टोलन हो गया, ठीक है, और दे जो ऐसी चीज़ है इसको लगाने की ज़रूरत नहीं होती है, ऐसी है ये वो, मतलब ये ऐसा आपका है सब्जेक्ट का है या ऑब्जेक्ट का है आप, तो जिसको कि लगाने की नीड नहीं होती है अगर हम इसे एज अ ऑब्जेक्ट कंसीडर कर रहे हैं तो। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखने वाली है। एक लास्ट में आपको बता देती हूँ, हेल्पिंग वर्ब वाले जो आपके क्वेश्चंस बनते हैं, हेल्पिंग वर्ब वाले जो आपके क्वेश्चंस बनते हैं वो आपके कैसे बनेंगे। स्टार्टिंग में हेल्पिंग वर्ब होती है, आपको देख के समझ जाना है डज है, यानी कि ये सिंपल प्रेजेंट है, ठीक है। फिर आपको देख लेना भैया मेरा सब्जेक्ट वगैरह क्या है, तो यहाँ पे देखिए सॉन्ग जो है वो आपका सब्जेक्ट का काम करेगा क्योंकि क्वेश्चन का वो ऑब्जेक्ट है, ठीक है। तो सॉन्ग जो है वो सिंगुलर है, इसलिए आप समझ गए मुझे इज़ लगाना पड़ेगा। आपने जो वर्ब थी उसकी जगह पे इज़ लगा दिया, फिर आपका आ गया यहाँ पर सब्जेक्ट, जो कि ऑब्जेक्ट था वो सब्जेक्ट बन गया। वो आपकी थर्ड फॉर्म आपने लगा दी संग, सिंग की थर्ड फॉर्म होती है sing sang sung, third form sung होती है, फिर बाय लग गया और फिर आपका जो भी आपका जो सब्जेक्ट था वो आपका ऑब्जेक्ट बन गया है, ठीक है। और फिर क्वेश्चन मार्क, क्वेश्चन मार्क हर किसी में आएगा, जब कभी इन्हें बहुत ज़्यादा माइनर मिस्टेक देनी होती है वो क्वेश्चन मार्क हटा देंगे। वैसे तो इस बेसिस पे कुछ करेक्ट आंसर देते नहीं है वो, फिर भी कई सारों में कर भी सकते हैं, तो हमें तो प्रिपेयर रहना है। तो ये आपके अब जो बचा है आपका वो इम्पेरेटिव वाला बचा है, एक डबल ऑब्जेक्ट वाला बचा है, एक आपका एडवर्ब वाला बचा है। तो बहुत सिंपल चीज़ें रह गई हैं, बस एक वीडियो में आपका फिनिश हो जाएगा, ठीक है। बस शर्त है कि आपको एग्जाम्पल ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस करने हैं, तभी जाके इसे परफेक्शन आएगा, ठीक है। तो आपका सेवेंटी परसेंट Passive Voice हो गया है, ये आप समझ सकते हैं। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, सारे क्वेश्चन ये कीजिए। इसमें किसी में भी क्वेश्चन में डाउट कुछ है आपको तो मुझे कमेंट के थ्रू बताएं, या फिर जो टेलीग्राम चैनल है MARUDHARA RAS ACADEMY के नाम से, उसके थ्रू भी आप बता सकते हैं, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you guys.